रेस्लेट्स ने विवात के बार WFI की बैठक रद, खेल मंत्राले ने सायक सचिफ को सस्पेंड किया, कहा फेडरेशन सभी अक्टिविटी बंद करे पहलवानों और भार्तियों कुछती संग WFI की अद्दक्ष के बीच रविवार को होने वाली बैठक को रद कर दिया गया है यह फैसरा खेल मंत्राले की रोक के चलते लिया गया है, जानकारी के मताबिक अब 4 हफते तक यह बैठक नहीं होगी बैठक उतर पिदेश के गौना में होटल रोयल हेरिटेश में होनी थी उदर शनिवार शाम को खेल मंत्राले ने WFI की सभी एक्टिविटीज को स्थागित कर दिया मंत्राले ने कहा कि WFI को गौना यूपी में चल रहे रेकिंग टूनामेंट को भी रद करना होगा फेडरेशन में सायक सजेव विनोद तोमर को अनुशासन हिंता के आरोप में सस्पेंड किया है विनोद पर खिलाडियों से रिश्वत लेकर करोडों की संपती बनाने का आरोप है खेलमंद्री अनूराक ठाकुर ने ब्रजबूशन शरण पल लगे आरोपो की जाच के लिए कमेटी बनाई है और जाच पूरे होने तक उनसे फेडरेशन की एक्टिविटीज में शामिल ना होने को कहा गया है माना जा रहा है कि काउंसलिंग की बैठक के बाद ब्रजबूशन शरण सिंग मीडिया के सामने आकर अपनी बात रखेंगे शुगरुवार कोन की प्रेस कॉंफरेंस कैंसिल होने के बाद बेटी प्रतीक भूशन ने कहा था कि 22 जन्वरी यानि रविवार को फेडरेशन की बैठक के बाद वह अपना जवाब देंगे